हेलो फ्रेंड्स, Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे sufiyani biryani, जिसे white biryani के नाम से भी जाना जाता है। इस बिरयानी को आप मटन के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन आज मैं इसे चिकन के साथ प्रिपेयर करूंगी। नॉर्मली हम जो बिरयानी बनाते हैं उसके कंपैरिजन में इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है और टेस्ट में भी बहुत लाजवाब है। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। sufiyani biryani बनाने के लिए हम सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर 1 किलो चिकन लिया है। इसमें ऐड कर देंगे 2 टीस्पून नमक और ऐड करेंगे 300 ग्राम दही। तो दही आप यहाँ पर गाढ़ा इस्तेमाल कीजिएगा। 4 tbsp अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और पिसी हुई हरी मिर्च ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पर 20 छोटी हरी मिर्च को मिक्सी जार में ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना लिया है। इसके पेस्ट की क्वांटिटी 3 tbsp जितनी है। और काजू का पेस्ट ऐड कर देंगे। तो काजू के इस पेस्ट को बनाने के लिए हमने 50 ग्राम काजू को मिक्सी जार में ग्राइंड कर लिया और इसे ग्राइंड करते वक्त हमने इसमें 4 tbsp दूध ऐड किया था। आप यहाँ पर दूध की जगह पानी ऐड करके भी काजू का पेस्ट बना सकते हैं। और ऐड करेंगे 150 ग्राम मलाई। देखिए, आप यहाँ पर मलाई की जगह फ्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे 1 tbsp नींबू का रस और इन सारी चीज़ों को चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे कवर कर देंगे। आधे घंटे के लिए इसे मैरिनेट करेंगे। और एक बर्तन में 200 ml तेल ऐड करके इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि 1 दालचीनी, 1 टीस्पून जीरा, 2 बादियान के फूल, 4 छोटी इलायची, 1 बड़ी इलायची और 20 काली मिर्च। और इन खड़े मसालों को कुछ सेकंड्स तक तेल में सोटे कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो हमने आधा किलो प्याज ली है और प्याज को हमने इस तरह स्लाइसिस में कट कर लिया है। और गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर हम प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ी सुनहरी ना हो जाए।
तो कुछ देर तक तेल में फ्राई करने के बाद आप देख सकते हैं कि प्याज का कलर हल्का गोल्डन होने लगा है। क्योंकि ये white biryani है तो इससे ज़्यादा हम प्याज को फ्राई नहीं करेंगे। अगर हमने इसका कलर थोड़ा और डार्क कर लिया तो बिरयानी का कलर चेंज हो जाएगा। तो इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। मैरिनेशन के बोल को खंगाल कर हम इसमें आधा कप पानी ऐड कर देंगे और चिकन को हम इन मसालों में पकने देंगे। तो इसे एक बार अच्छे से चला लेंगे और गैस की फ्लेम को लो करके लो फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे 25 से 30 मिनट के लिए। क्योंकि हमने इसमें काजू भी ऐड किए हैं तो इसे पकने के दौरान हम बीच-बीच में चेक करते रहेंगे ताकि नीचे दाग ना लगे। तो एक तरफ इसे पकने के लिए रख देंगे और दूसरी तरफ हम चावल बॉईल कर लेते हैं। तो बिरयानी के लिए चावल बॉईल करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर 3 लीटर पानी लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे 3 टीस्पून नमक। तो नमक की क्वांटिटी हम थोड़ी ज़्यादा रखेंगे क्योंकि चावल को बॉईल करने के बाद हम इसका पानी निकाल देंगे। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे 1 tbsp तेल और हाई फ्लेम पर इस पानी को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि पानी अच्छे से बॉईल हो चुका है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे सोक किए हुए बासमती चावल। तो हमने 1 किलो बासमती चावल को 2 से 3 बार पानी से अच्छी तरह धोकर आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे 1 tbsp नींबू का रस। इसे एक बार चला लेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर हम चावल को 20 से 25 मिनट के लिए बॉईल करेंगे। तो देखिए हमने इसमें चावल ऐड करने के बाद मीडियम फ्लेम पर इन चावलों को 20 मिनट के लिए बॉईल कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कि हमने चावल को पूरी तरह बॉईल नहीं किया, सिर्फ 90% तक हम इनको बॉईल करेंगे। और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और छन्नी की मदद से चावल का ज़्यादा का पानी निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमने इस चिकन को आधे घंटे के लिए लो फ्लेम पर पका लिया है। एक बार इसे चेक कर लेंगे। और लो फ्लेम पर पकने के दौरान भी हमने इसे बीच-बीच में चेक किया था ताकि नीचे दाग ना लगे। क्योंकि हमने इसमें दही ऐड की है तो दही में से अच्छा खासा पानी रिलीज़ हो गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसका पानी सूखने तक कुछ देर तक इसे पकाएंगे।
तो हमने इसे तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पर पका लिया ताकि इसका पानी सूख जाए। और अब हम बिरयानी को दम करने की तैयारी कर लेते हैं। तो ये जो चिकन का मसाला है इसकी हम एक लेयर बना देंगे। मसाले की एक लेयर तैयार करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे बॉईल किए हुए चावल। देखिए, बिरयानी को दम करते वक्त आप बर्तन के नीचे तवा भी रख सकते हैं, लेकिन हमने मोटे तले का बर्तन लिया है इसलिए हमने नीचे तवा नहीं रखा, हम इसे डायरेक्ट चूल्हे पर दम कर रहे हैं। तो आपने देखा कि हमने इसमें बॉईल किए हुए सारे चावल ऐड कर दिए और चावल की भी एक लेयर सेट कर दी है। मसाले और चावल की एक एक लेयर तैयार करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप दूध। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून रोज़ वाटर और एक टेबलस्पून देसी घी ऐड कर देंगे। देखिए, अभी हम बिरयानी को दम करने की तैयारी कर रहे थे इसलिए हमने गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखा है और इसे कपड़े से कवर कर देंगे। तो आप यहाँ पर कपड़े की जगह फॉइल पेपर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन कवर इस तरह करेंगे कि कहीं से भी स्टीम बाहर ना आए और इसे ढक देंगे। तो सिर्फ दो मिनट के लिए गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और दो मिनट के बाद गैस की फ्लेम को लो करके लो फ्लेम पर हम इस बिरयानी को आधे घंटे के लिए दम कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि शुरुआत के दो मिनट हमने गैस की फ्लेम को हाई रखा और उसके बाद हमने गैस की फ्लेम को लो करके लो फ्लेम पर बिरयानी को आधे घंटे के लिए दम कर लिया है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया sufiyani biryani बनकर तैयार हुई है। तो देखा आपने इस white biryani की रेसिपी कितनी आसान है। आप इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर से शेयर करें और कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।